हाय एवरीवन, तो आज मैं आप लोग के लिए बनाने वाली हूँ मसाला छाछ। गर्मियाँ आते ही अगर आप लोग ने ये वाला ड्रिंक नहीं ट्राई किया है तो क्या किया है, तो इसके लिए झटपट से आप लोग मेरी ये रेसिपी को एक बार देख लो और इसे एक बार ट्राई ज़रूर करना, जिसका टेस्ट बहुत ही यम्मी होने वाला है और गर्मियों के टाइम में तो ये बहुत ही मज़े आते हैं पीने में। तो सबसे पहले अगर चैनल पे नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। चलिए वीडियो को एक बार देख लेते हैं। मसाला छाछ बनाने के लिए मैंने यहाँ ठक्कर डायरी का दही लिया है। अगर आपने चाहा तो घर के जमाए हुए भी दही से मसाला छाछ बना सकते हैं, बट मैंने यहाँ रेडीमेड दही का यूज़ किया है। उसके बाद मैंने यहाँ लिया है थोड़े से नमक, ये मैंने सफ़ेद नमक लिया है, दो पैकेट जलजीरा लिया है मैंने, ये एक रुपये करके पैकेट मिलते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ थोड़े से धनिया के पत्ते को काट के अच्छे तरीके से इसे मैंने वॉश कर लिया है। सेम मैंने पुदीने के पत्ते को भी काट के अच्छे तरीके से इसे मैंने वॉश कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ भुनी हुई जीरा को थोड़े से मिक्सर ग्राइंड में पीस लिया था, ये एक चम्मच मैंने यहाँ जीरा लिया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ ब्लैक सॉल्ट का यूज़ किया है, ये मैंने एक चम्मच ब्लैक सॉल्ट लिया है और दो गोटी हरी मिर्च लिया है। तो इन सबको मैं साइड में रखती हूँ। अब आइए चलिए यहाँ पे मैं एक मिक्सर का जार लेती हूँ। तो सबसे पहले मिक्सर के जार में मैं धनिया के पत्ते को डाल दूँगी। उसके बाद मैं इसमें पुदीने के पत्ते को ऐड कर दूँगी। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है ग्रीन चिली, थोड़ा सा मैं इसमें वाइट सॉल्ट ऐड करूँगी। उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड करना है। उसके बाद मैं इसमें एक पैकेट जलजीरे के ऐड करूँगी। इसे ऐड करने के बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो मैं इसमें दो से तीन चम्मच पानी ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद जार के ढक्कन को लगा के हमें इसे थोड़ा दरदरा पीस लेना है। हमें इसे एकदम बारीक नहीं पीसना है, इस तरीके से हमें इसे दरदरा पीस लेना है। उसके बाद मैं इसमें से एक चम्मच पेस्ट को निकाल के साइड में रखती हूँ और ये जो मेरे मिक्सर के जार में बचे हुए पेस्ट है मैं इसमें दही ऐड कर दूँगी। तो मैं इसमें आधा पैकेट दही ऐड करूँगी। आधे पैकेट दही से मैं यहाँ छाछ बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने आधा पैकेट दही ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं इसमें चार से पाँच आइस क्यूब ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा मैं इसमें काला नमक ऐड करूँगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड कर दूँगी फिर से। तो इसे ऐड करने के बाद हमें फिर से इसे ग्राइंड कर लेना है। तो एक मिनट तक मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा मसाला छाछ जो है वो रेडी हो चुका है। इस तरीके से एकदम हमारा मसाला छाछ थिक रेडी हो चुका है। अब मैं इसे सबसे पहले एक कटोरी में डाल देती हूँ। तो यहाँ हमारा मसाला छाछ देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है, अदरवाइज़ इसका टेस्ट बहुत ही यम्मी होने वाला है। तो ये देखिए अब मैंने जो ऊपर से जो ये हरी मिर्च पुदीने का पेस्ट बचा कर रखी थी उसे मैं ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं इसमें एक पैकेट जलजीरा ऐड कर दूँगी। इसे ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। उसके बाद हमें इसे बीटर की मदद से अच्छे तरीके से हमें इसे बीट कर लेना है। ऊपर से जो मैंने मसाले डाले हैं वो अच्छे तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। तो ये मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैं आपको इसे दिखाती हूँ। ये देखिए कितना प्यारा और कितना देखने में ये अच्छा लग रहा है।
तो अब आइए चलिए इसे हम सर्व करते हैं। मैं यहाँ एक सर्विंग जग ले लूँगी, तो मैं इसे सर्विंग जग में ऐड करूँगी। तो यहाँ मैंने जग ले लिया है, तो जग में मैं इसको ऐड कर दूँगी। पूरे भर के मैं इसको जग में डाल दूँगी। अच्छे तरीके से इसे डालने के बाद उसके बाद मैं इसके ऊपर से थोड़े से जीरे के पाउडर को स्प्रिंकल कर दूँगी। थोड़े से पुदीने के पत्ते से मैं इसे डेकोरेट कर दूँगी। उसके बाद आप इसे ट्राई करो, बहुत ही टेस्टी, यम्मी और बहुत ही डिलीशियस बनने वाला है ये। आप लोग इसे ट्राई करो और मज़े लेकर पियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलो बाय।